इस कार्यक्रम की अध्यक्षता कर रहे दिल्ली के मुख्यमंत्री आदरणीय अरविंद केजरीवाल साहब, बंगाल की शेरनी, बंगाल की मुख्यमंत्री आदरणीय ममता बनर्जी जी, आदरणीय एनसीपी के अध्यक्ष शरद पवार जी, आदरणीय फारूक अब्दुल्ला साहब, अभी इतना ओजस्वी भाषण सुनने के बाद मैं नहीं समझता कि कुछ बचा है हम जैसे लोगों के लिए बोलने के लिए। कांग्रेस पार्टी के नेता राज्यसभा में उपनेता आदरणीय आनंद शर्मा जी, डीएमके की नेत्री कनिमोझी जी, दिल्ली के उप मुख्यमंत्री मनीष सिसोदिया जी, अरुणाचल के पूर्व मुख्यमंत्री अपंग साहब, भाई संजय सिंह जी, राय साहब, मंच पे बैठे सभी पार्टी के दूसरे नेतागण, बुजुर्गों और मेरे नौजवान साथियों, देवेगौड़ा जी को यहाँ आना था और आना है वो अभी पार्लियामेंट के अंदर, क्योंकि आज लोकसभा का आखिरी दिन है, समापन चल रहा है। पार्टी की तरफ से मैं अपना संदेश देता हूं, जैसे लोकसभा एडजन होगी तो मैंने कह के रखा है, भले ही कार्यक्रम अंत हो लेकिन वो हाजिरी आपके बीच जरूर देंगे। साथियों, आज हम लोग यहां पर इकट्ठा हैं, किस लिए इकट्ठा हैं? इस देश का संविधान बचेगा कि नहीं बचेगा? इस देश में लोकतंत्र बचेगा कि नहीं बचेगा? इस देश में जो संवैधानिक संस्थाएं हैं वो बचेंगी कि नहीं बचेंगी? इस देश में नौजवानों को रोजगार मिलेगा कि नहीं मिलेगा? इस देश के किसानों को सही जिंदगी जीने का अवसर मिलेगा कि नहीं मिलेगा? इन सवालों को लेकर के आज हम यहां इकट्ठा हुए हैं। मैं कहना चाहता हूं, एक एक करके पिछले पौने पांच साल में इस देश की सभी संवैधानिक संस्थानों को बर्बाद करने का काम इस देश के प्रधानमंत्री श्री नरेंद्र मोदी के नेतृत्व में किया गया है। सीबीआई हो, आरबीआई हो, सीएजी बचा था, आज सीएजी के भी ताबूत में कील ठोकने का काम इस सरकार ने कर दिया है। अरे कहां ले जा रहे हो आप देश को?
आप कहते हो पिछले सत्तर साल में कुछ हुआ ही नहीं, जैसा कि पिछले पांच साल में आकर के आपने अलादीन का दिया जलाया और सब कुछ आपने किया। प्रधानमंत्री बनते ही एक हफ्ते के अंदर जाकर के बेंगलोर में इसरो के हेडक्वार्टर में बैठ करके साइंटिस्ट के बीच में आप फोटो खिंचवाते हो। अंतरिक्ष में जब हमारे यान जाते हैं। देश की जनता को इतना मूर्ख मत समझिए। पंडित जवाहरलाल नेहरू से लेकर के लाल बहादुर शास्त्री से लेकर के श्रीमती इंदिरा गांधी से लेकर के अटल बिहारी वाजपेयी से लेकर के देवेगौड़ा जी तक, डॉक्टर मनमोहन सिंह जी तक, सभी प्रधानमंत्रियों ने इस देश के लिए कुछ ना कुछ किया है। जो बुनियाद महात्मा गांधी ने देखी, सपना देखा था, जो बुनियाद पंडित जवाहरलाल नेहरू ने इसको मॉडर्न इंडिया बनाने की डाली थी, उसको आगे बढ़ाने का काम सबने किया। मैं कहता हूं आप अपने लोगों को भी भूल जाते हैं। मैं बहुत छोटा व्यक्ति हूं, बहुत छोटे दल को रिप्रेजेंट कर रहा हूं यहां, लेकिन मैं कहना चाहता हूं आदरणीय प्रधानमंत्री जी, प्रधानमंत्री आएंगे, प्रधानमंत्री जाएंगे, लेकिन प्रधानमंत्री का पद, प्रधानमंत्री का इंस्टीट्यूशन हमेशा से बरकरार रहेगा। कृपया करके हाथ जोड़ करके मैं विनती करता हूं, उस पद की गरिमा को आप बरकरार रखने का काम कीजिए। अभी प्रेसिडेंशियल एड्रेस पर लोकसभा में भाषण कर रहे थे कि ये जो महागठबंधन है, ये जो गठबंधन है, ये मिलावटी है। गठबंधन मिलावटी, महागठबंधन महामिलावटी। मैं पूछना चाहता हूं, आदरणीय अटल बिहारी वाजपेयी जी तेईस पार्टी की कोएलिशन सरकार चला रहे थे, तेईस पार्टियों की गठबंधन की सरकार आदरणीय वाजपेयी जी चला रहे थे। क्या वो सरकार छह साल तक महामिलावटी सरकार थी? आप पंद्रह राज्यों में सरकार चला रहे हैं, दो राज्य को छोड़ करके, केवल गुजरात और हरियाणा को छोड़ करके सभी राज्यों में गठबंधन की सरकार आप चला रहे हैं। क्या तेरह राज्यों में आप मिलावट और महामिलावट करने का काम कर रहे हैं? मैं कहता हूं, आप अच्छी तुकबंदी करते हैं हिंदी में, आप अच्छा लच्छेदार भाषण दे सकते हैं, आप अच्छी जुमलेबाजी कर रहे हैं पिछले पांच साल से, लेकिन मेरा यह विश्वास है और मैं हमेशा कहता हूं, we are the largest democracy in the world, we are one of the youngest democracy in the world, but we are the most mature democracy in the world.
जब जब लोकतंत्र पर खतरा आया है, जब जब इस देश में किसी ने इस देश की जनता को यह समझा है कि मैं जैसे चाहूं ऐसे चला लूं, कुछ नहीं होगा, जनता सिर्फ इंतजार करती है। गांव में, खेतों में, खलियानों में काम करने वाला जो आम आदमी है, जो किसान है, जो रेड़ी लगाने वाला, ठेला लगाने वाला, रिक्शा चलाने वाला इंसान है, वो लोकतंत्र को बहुत अच्छी तरीके से समझता है। हमारे साथ बहुत दुनिया के बहुत देश आजाद हुए, लेकिन हम इसीलिए कहते हैं कि मोस्ट मैच्योर Democracy, कि इस देश की जनता सिर्फ वक्त का इंतजार करती है। मोदी जी, आपका वक्त पूरा हो गया है, अगले 90 दिन में आपकी रुखसती का वक्त है। ये जो यहां नेता बैठे हैं, ये जो गठबंधन के लोग बैठे हैं, ये लोग मिलकर के आपके आशीर्वाद से इस देश में एक आम आदमी के हक की लड़ाई लड़ने वाली, किसानों के हक की लड़ाई लड़ने वाली सरकार लाने का काम करेंगे। मैं एक मिनट में अपनी बात खत्म करता हूं। एक सवाल और बार-बार आरएसएस और भाजपा वाले कहते हैं कि साहब हमारे पास तो मोदी है, आपके पास कौन है? मैं कहना चाहता हूं, आप देश के संविधान में विश्वास नहीं रखते क्या? बाबा साहब डॉक्टर भीमराव अंबेडकर और उनके साथियों ने जो हमारे देश को संविधान दिया उसमें यकीन नहीं रखते क्या? हम जानते हैं कि आप मनुस्मृति लाना चाहते हैं, अंबेडकर स्मृति हटा करके, इसलिए आप ऐसी बात करते हैं। हमारे यहां अमेरिकन सिस्टम नहीं है, प्रेसिडेंशियल सिस्टम नहीं है जहां पर दो के बीच चुनाव होगा। यहां पर देश की जनता लोकसभा के उम्मीदवार चुनती है, लोकसभा के सदस्य चुनती है और लोकसभा अपना नेता चुनती है। यहां पर मल्टी पार्टी Democracy है, यहां पर जो है पार्लियामेंट्री Democracy है, उसमें नेता नहीं नीति चाहिए, नीति चाहिए। और यहां मंच पर बैठे हुए नेता उस नीति के लिए कार्यक्रम बना रहे हैं कि ऑल्टरनेट नीति ऐसी होगी जो इस देश के किसानों के, इस देश के नौजवानों के हक की लड़ाई लड़ेगी। मैं इन्हीं बातों के साथ और एक बात और कहता हूं मैं कि राज्यों के अंदर भले ही जो मंच पर बैठे हुए सारी पार्टी के लोग हैं, यह संभव नहीं कि हर राज्य में सभी पार्टी, पॉलिटिकल पार्टीज को जगह मिल जाए चुनाव में। यह लोकतंत्र की खूबसूरती है।
कि हम लोग चुनाव में लड़के आएंगे, जितना संभव होगा, जो 20-22 पार्टियों के नेता हैं राज्यवार उन राज्यों में अलायंस करके लड़ेंगे, कोशिश करेंगे आखिर तक, लेकिन जिन राज्यों में अलायंस नहीं भी हो पाएगा उसके बाद चुनाव के बाद सब इकट्ठा होकर के बैठेंगे और अपना नेता चुनेंगे, इस देश में सरकार बनाएंगे। और मैं कहता हूं कि जो थोड़े बहुत मतभेद हैं उनको हमें बुलाना है। मैंने जैसा कहा, मैं बहुत छोटी पार्टी को, जनता दल सेकुलर को रिप्रेजेंट करता हूं। हम लोग केरला के अंदर एलडीएफ का पार्ट है, वहां की कोलिशन सरकार में है, जनता दल सेकुलर का एक मंत्री, तीन विधायक हैं। वहां पर हम आनंद शर्मा जी की पार्टी के खिलाफ, कांग्रेस के खिलाफ में जो है रात दिन लड़ाई लड़ने का काम करते हैं सीपीएम के साथ मिलकर के। लेकिन वहीं बगल में कर्नाटक के अंदर हम लोग जो है कांग्रेस के साथ मिलकर के कोalition की सरकार का नेतृत्व कर रहे हैं। क्यों? क्योंकि हमारी लड़ाई एक है कि हमें इस देश में लोकतंत्र बचाना है। भारतीय जनता पार्टी के खिलाफ, किसान विरोधी, मजदूर विरोधी, नौजवान विरोधी पार्टी के खिलाफ सब लोगों को इकट्ठा होकर के एक ऑल्टरनेट ताकत देनी है, एक ऑल्टरनेट सरकार 2019 में बनानी है। मैं इन्हीं शब्दों के साथ अपनी बात खत्म करता हूं कि हालात से सहमे हुए लोगों को बता दो, हालात से सहमे हुए लोगों को बता दो कि हालात गुजर जाते हैं, ठहरा नहीं करते, और जागी हुई कौमों के दिलावर हक छीन लिया करते हैं, मांगा नहीं करते। जय हिंद, जय भारत, खुदा।